यूट्यूबर्स भी ऐसे हैं, महान है कि उनको पैसे के चक्कर में, मतलब यूट्यूबर्स को मैं क्या ही बोलूं, पैसे के चक्कर में वो बन बता रहे हैं कि
दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को Like करना, जी हाँ दोस्तों Like करना, चैनल को Subscribe करना, बेल आइकन को प्रेस करना और कमेंट में अपने दिल की बात की वीडियो आपको कैसी लगी लिखना मत भूलिएगा। ऐसी वीडियोस के लिए Subscribe करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट आपका गाइड ujjwal बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Guide4Tech Ujjwal में। दोस्तों आज की वीडियो में बताएंगे कि Tiktok फिर से वापस आ गया है। जी हां, मतलब बैन हुआ था लेकिन वो फिर से वापस आ चुका है। और आप बता दीजिएगा कि क्या आप Tiktok बैन से खुश हो या नहीं खुश हो। पहले पूरी वीडियो देखना फिर कमेंट करना, क्योंकि आप पूरी देखते नहीं हो और नीचे जो मन में आता है बोलने लगते हो। मैं कह क्या रहा हूँ इस वीडियो में, पहले देख लेना और आप खुद कहोगे कि हाँ यार बंदा सही कह रहा है। तो वीडियो को Like शेयर चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं Tiktok की, तो Tiktok बैन हम लोगों ने क्यों करवाया, इसलिए करवाया, एक तो वो चाइनीज़ ऐप है और ऊपर से बात यह आ जाती है कि यहाँ पर जो कंटेंट है वो भी बहुत ही क्रिंज टाइप का है। मतलब उसमें कुछ भी कर रहे हैं लोग लाइक्स और फॉलोवर बढ़ाने के लिए, कोई टैलेंट नहीं है, कुछ भी नहीं है, डांस करके और लाइक्स ले जा रहे हैं, फॉलोअर्स ले जा रहे हैं और कुछ भी क्रिएट कर रहे हैं जो कि Tiktok पे चल रहा है। और उसको बच्चे देख के, जो टीनेजर देखते हैं, जो यूथ है, वो एक तरीके से मतलब आप कह सकते हो कि Tiktok में खोता चला जा रहा था और वो अपने फ्यूचर के बारे में कुछ सोच ही नहीं पा रहे थे। तो ऐसे कंटेंट को हम लोग ने नापसंद किया है। मतलब ऐसा नहीं कि Tiktok हम लोग को अच्छा नहीं लगता था, अगर Tiktok में कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन होती या कुछ अच्छे कंटेंट होते तो हम लोग यार क्यों बैन कराते ना, हम लोग सपोर्ट करते हैं, फिर कहते कि हाँ यार Tiktok बैन नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर जो कंटेंट है वो काफ़ी नॉलेजेबल है, लाइक यूट्यूब, ठीक है। लेकिन वहाँ पर जो कंटेंट क्रिएटर थे वो उनको खुद नहीं पता था कि वो बना क्या रहे हैं, बस उनको Like चाहिए था, व्यूज चाहिए था और वो कुछ भी बना रहे हैं। कभी एसिड अटैक को प्रमोट कर रहे हैं तो कभी कुछ भी कर रहे हैं, तो हम लोग को उसका जो कंटेंट है वो पसंद नहीं आया। अब आप भी कमेंट करना कि यार आप Tiktok बैन जो हुआ है वो किस लिए आपको अच्छा लगा कि हाँ इसको बैन होना चाहिए, उसके कंटेंट की वजह से या जस्ट वो एक चाइनीज़ ऐप है कि इसके लिए आपने उसे मतलब ज़्यादा सपोर्ट किया कि हाँ वो बैन होना चाहिए। कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि आप Tiktok बैन को सपोर्ट कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, येस और नो। और Tiktok बैन हुआ है तो इस पर आपके क्या राय हैं। लेकिन दोस्तों एक चीज़ और निकल के आती है कि यहाँ पर Tiktok तो बैन हो गया, लेकिन India में कुछ ऐसे लोग हैं, मतलब खुद के ही, मतलब आप कह सकते हो कि देश के कुछ ऐसे लोग हैं जो कि एक तरीके से उनको खुद नहीं पता यार कि किस ऐप को इंस्टॉल करना चाहिए, किस ऐप को इंस्टॉल नहीं करना चाहिए। Tiktok बैन हो गया, सब लोगों ने यार सोचा कि अब हम अपना टाइम पास कैसे करेंगे। पहले तो पूरे दिन Tiktok देख के गुजार लिया करते थे, मतलब शॉर्ट वीडियोस देखा करते थे और उसी में मतलब पूरा दिन कट जाता था। तो अब क्या है कि यार Tiktok तो मिल नहीं रहा, उसका तो सर्वर डाउन हो गया है, तो वो वैसे ही मतलब अल्टरनेटिव ऐप्स का यूज़ करें, जैसे कि एक है Roposo, एक है Moj, एक यहाँ पर निकल के आता है Chingari, और एक पता नहीं क्या है और भी एक ऐप ऐसी अभी यहाँ पर निकल के आया है। मैंने पूरी एक लिस्ट तैयार की थी, हाँ Mitro, अब ये सब जो ऐप थे दोस्तों, ये बेसिकली आपका डाटा लीक कर रहे हैं। कोई भी मतलब आप कह सकते हो कि इसमें प्राइवेसी आपकी सिक्योर नहीं है, आप बिल्कुल भी सिक्योर नहीं, आप पूरी तरीके से मतलब अपना जो डाटा है वो शेयर कर रहे हो। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये इंडियन के नाम से आपको ठगा जा रहा है। बताया तो ये जा रहा है कि हाँ ये इंडियन ऐप है, लेकिन क्या इंडिया में चोरी नहीं होती है? इंडिया में चोरी होती है। और ये जो क्रिएटर्स हैं इन ऐप के, जो डेवलपर्स हैं, वही तरीके से मेड इन इंडिया का बोल के आपको ठग रहे हैं और आपका डाटा लीक कर रहे हैं। और ये Tiktok की जस्ट कॉपी है। वैसे ही आपको Like का बटन मिलेगा, वैसे ही आपको फॉलोअर्स मिलेगा, वैसे ही शेयर मिलेगा और वैसे ही वीडियो को जो प्रेजेंट करने का तरीका है, लाइक स्वाइप अप करते जाइए और वीडियो देखते जाइए, वैसे ही मिलेगा। लेकिन एक तरीके से आपको इंडिया के नाम पे ठग रहे ठग रहे हैं। और हमारे जो इंडियन है वो इतने ज़्यादा मतलब क्या कहें कि देश प्रेमी है कि वो खुद कहने लगते हैं कि यार अगर इंडिया का है तो अच्छा होगा, हम इंस्टॉल करके यूज़ करेंगे। कुछ ऐसे ऐप मतलब भी हैं जो कि कह रहे हैं कि इन ऐप से पैसा भी कमा सकते हो। ये एक इंडियन ऐप है जो कि Tiktok से पैसा नहीं कमा पाते थे, वो इन ऐप्स के जरिए कमा सकते हैं और ये इंडियन ऐप है। तो यहाँ पर भी आप ठगे जा रहे हो, आपकी जो डाटा है, जो प्राइवेसी है, जो आपकी जो सिक्योरिटी है, वो सब कुछ लीक हो रही है और आप कहीं से भी सिक्योर नहीं हो। जस्ट अगर आप ये सोचते हो कि वो इंडिया का है, ठीक है, और डेवलपर का भी कुछ अता पता नहीं है। और Mitro मतलब ये ऐप्स ऐसे थे जिनके ऊपर कोई नज़र नहीं डाल रखा था और इनके अचानक से रातों रात जो डाउनलोड्स हैं वो इंक्रीज़ हो गए। पहले कहीं छः लाख थे तो अब पच्चीस लाख हो गए, और पहले कहीं मतलब कम थे तो अब पचास हज़ार डाउनलोड हो गए सिर्फ एक दिन में। तो मतलब ये तरीके एक तरीके से आप कह सकते हो कि बहुत बड़ा इस, आपके साथ फ्रॉड और स्कैम अभी चल ही रहा है। इतना ही नहीं, यहाँ पर एक और तरीका है दोस्तों स्कैम आपके साथ करने का। आप जो भी इंडियन लोग हैं जो कि मतलब देख रहे हैं कि यार अब Tiktok तो बैन हो गया है तो क्या किया जाए, वैसे ही ऐप क्रिएट कर रहे हैं और उनको खुद वायरल कर रहे हैं। कुछ यूट्यूबर्स भी ऐसे हैं महान हैं कि उनको पैसे के चक्कर में, मतलब यूट्यूबर्स को मैं क्या ही बोलूं, पैसे के चक्कर में वो बन बता रहे हैं कि आप Tiktok की जगह ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, Tiktok की जगह ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि ये इंडिया का है। उनको खुद नहीं पता है कि कौन उसका डेवलपर है, कहाँ से वो आया है। जस्ट वो ये जानते हैं कि ये इंडिया का है तो वो लोगों को कह दे रहे हैं कि यहाँ डाउनलोड करो। भैया चलो ठीक है इंडिया का है कोई मतलब नहीं, लेकिन यार उसके अंदर भी कंटेंट वही है जो Tiktok में मिलता है, लाइक क्रिंज वीडियोस। अब लड़की डांस कर रही है और सब कुछ वही चीज़ है जो Tiktok में था, अब वही चीज़ इंडियन ऐप में भी है। भैया हम कंटेंट को पसंद नहीं कर रहे हैं, ऐप्स चाहे जो हो, लेकिन हम कंटेंट को पसंद नहीं कर रहे हैं। बात वही है यार, अगर हमें Mitro में वही मिल रहा है, Chingari में मिल रहा है, Moj में मिल रहा है, Roposo में मिल रहा है, पता नहीं क्या क्या तो नाम है यार, ये पूरी तरीके से फेक है, फ्रॉड है। मैं तो कह रहा हूँ इनको इंस्टॉल मत करो, अनइंस्टॉल करो। अगर आप सोच रखे हो यार कि मैं इंस्टॉल कर लूँ Tiktok की जगह, तो पहले बात तो ये जो यूट्यूबर्स जो कह रहे हैं कि आप Tiktok का बाप आ गया है डाउनलोड कर लीजिए, Tiktok का बाप ये आ गया वो आ गया, तो भैया प्लीज़ ऐसे ऐप्स को मत इंस्टॉल करो। जस्ट फॉर अ व्यूज़, अपने पैसे अर्निंग इंक्रीज़ करने के लिए ऐसे यूट्यूब पे लोग वीडियो बना के डाल रहे हैं। और मैं भी चाहता तो डाल देता, Like ही मिलता, पैसे ही मिलते, लेकिन मैं एक रियलिटी बता रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि आपके साथ कुछ मतलब प्रॉब्लम ना हो आपको। तो प्लीज़ अगर आप ऐसे Moj, Roposo, Mitro, Chingari और भी अभी बहुत आने वाले हैं, तो प्लीज़ आप उन्हें इंस्टॉल मत करो, क्योंकि ये Tiktok तो आपने बैन करा दिया, लेकिन बैन करने का कुछ फ़ायदा नहीं होगा ना जब कंटेंट वही मिल रहा है, लोग फिर इनको इंस्टॉल करेंगे, इसके ऊपर बनाएंगे, तो बात क्या है, बात फिर वही आ जाएगी। और समझ गए होगे यार, मैं बस इतना ही बताना चाहता था कि आप प्लीज़ हो सके तो ऐसे इंडिया का कह के जो लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं कि ये इंडिया का है, इसको इंस्टॉल कर लो, तो उसके मतलब चक्कर में तो मत ही आना। तो इसीलिए मैंने कहा कि Tiktok बैन तो हो गया, लेकिन वो फिर से वापस आ गया, क्योंकि यह नाम अलग है, Chingari, Mitro, Roposo, लेकिन है तो पूरा Tiktok की ही कॉपी ना, तो बैन होने से कोई फ़ायदा नहीं जब कंटेंट और पूरा सब कुछ वही मिल रहा है। वीडियो को Like, Share, चैनल को Subscribe जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।